आज हम पढ़ेंगे भविष्यत काल के भेद। बच्चों, जैसा कि मैं आपको अपनी पहले वीडियो के अंतर्गत बता चुकी हूँ कि भविष्यत काल अर्थात जिसे इंग्लिश में हम फ्यूचर टेंस बोलते हैं, वह होता है या उसे कहते हैं जहाँ हमें क्रिया के रूप से यह पता चले कि कार्य होना अभी बाकी है, अर्थात क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में पूरा होने का हमें बोध हो या पूरा होने का हमें पता चले आने वाले समय में, उसे हम कहते हैं भविष्यत काल। आज हम अपनी इस वीडियो के अंतर्गत भविष्यत काल के भेद के विषय में जानेंगे। भविष्यत काल के दो भेद होते हैं। पहला भेद होता है सामान्य भविष्यत काल तथा दूसरा भेद होता है संभाव्य भविष्यत काल। आज हम अपनी इस वीडियो के अंतर्गत इन दोनों भेदों के विषय में विस्तार से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे सामान्य भविष्यत काल के विषय में। सामान्य अर्थात साधारण, भविष्यत यानी आने वाला समय, काल यानी समय। तो इस प्रकार से सामान्य भविष्यत काल वह होता है जहां हमें क्रिया के रूप से उसके आने वाले समय में साधारण रूप से होने का या फिर कहें सामान्य रूप से होने का हमें बोध होता है, वहाँ होता है सामान्य भविष्यत काल। जैसे कि प्रताप कल दिल्ली जाएगा, कल विद्यालय बंद रहेगा। तो बच्चों, आपने देखा इन वाक्यों में जाएगा और बंद रहेगा, इन क्रियाओं के माध्यम से हमें आने वाले समय में इनके सामान्य रूप से होने का बोध हो रहा है कि कल विद्यालय बंद रहेगा तथा प्रताप कल दिल्ली जाएगा। अतः यह क्रियाएं कहलाएंगी सामान्य भविष्यत काल का उदाहरण। तो इस प्रकार से हमने जाना कि क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में सामान्य रूप से होने का या फिर कहें साधारण रूप से होने का हमें बोध हो, हमें पता चले, उसे हम कहते हैं सामान्य भविष्यत काल। दूसरा भेद है संभाव्य भविष्यत काल। संभाव्य अर्थात संभावना, अर्थात क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में कार्य के होने की संभावना का हमें बोध हो, अर्थात भविष्यत काल की जिस क्रिया से उसके भविष्य में होने की संभावना का बोध हो, संभावना का हमें पता चले, उसे हम कहते हैं संभाव्य भविष्यत काल। जैसे कि शायद कल दादाजी घूमने जाएं, कदाचित मोहन कल यहाँ आए। तो बच्चों आपने देखा इन वाक्यों में जाएं, आएं, इन क्रियाओं के माध्यम से इनके भविष्यत काल में या फिर कहें आने वाले समय में पूर्ण होने की संभावना का बोध हो रहा है, यानी संभावना व्यक्त की जा रही है कि शायद कल दादाजी घूमने जाएं। वहीं दूसरे वाक्य में कहा जा रहा है कि कदाचित मोहन कल यहाँ आए। तो इस प्रकार से इन वाक्यों में इन क्रियाओं का भविष्यत काल में या फिर कहें आने वाले समय में पूरा होने की संभावना को व्यक्त किया जा रहा है। अतः यह कहलाएंगी संभाव्य भविष्यत काल का उदाहरण। अतः संभाव्य भविष्यत काल की परिभाषा होगी कि क्रिया के जिस रूप से उसके भविष्य में होने की संभावना का बोध हो उसे हम संभाव्य भविष्यत काल कहते हैं। अर्थात क्रिया के जिस रूप से उसके भविष्यत काल में पूरा होने की संभावना व्यक्त की जाए वहां होता है संभाव्य भविष्यत काल। तो इस प्रकार से आज हमने अपनी इस वीडियो के अंतर्गत भविष्यत काल के भेदों के विषय में जाना। भविष्यत काल के दो भेद होते हैं, पहला भेद था सामान्य भविष्यत काल तथा दूसरा भेद है संभाव्य भविष्यत काल। सामान्य भविष्यत काल वह होता है जहां पर हमें क्रिया के रूप से उसके आने वाले समय में साधारण रूप से होने का या फिर सामान्य रूप से होने का हमें बोध होता है, वहां होता है सामान्य भविष्यत काल। तथा दूसरा भेद है संभाव्य भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने की संभावना का हमें बोध हो उसे हम कहते हैं संभाव्य भविष्यत काल। अब हम करेंगे कुछ प्रश्नों का अभ्यास, जिसे आज आपने इस वीडियो के अंतर्गत जो भी कुछ सीखा है आप उन प्रश्नों का अभ्यास करके अपना मूल्यांकन कर सकें तथा आप जान सकें कि आज आपने कितना सीखा है। तो पहला प्रश्न है, हम कल अच्छा खेलेंगे। उपरोक्त रेखांकित शब्द में काल का भेद बताइए। सामान्य भविष्यत काल या फिर संभाव्य भविष्यत काल। इसका सही उत्तर है सामान्य भविष्यत काल, क्योंकि खेलेंगे क्रिया के माध्यम से उसके भविष्य काल में सामान्य रूप से होने का बोध हो रहा है, अतः यह कहलाएंगी सामान्य भविष्यत काल। अगला प्रश्न है, संभवतः कल बाजार बंद रहे। उपरोक्त वाक्य में काल का भेद बताइए। सामान्य भविष्यत काल या फिर संभाव्य भविष्यत काल।
इसका सही उत्तर है संभाव्य भविष्यत काल, क्योंकि इस वाक्य में यह संभावना व्यक्त की जा रही है कि संभवतः कल बाजार बंद रहे, अर्थात इसके आने वाले समय में या फिर कहें भविष्यत काल में पूरा होने की संभावना को व्यक्त किया जा रहा है, अतः यहाँ पर होगा संभाव्य भविष्यत काल। अगला प्रश्न है, राधा कल लखनऊ जाएगी। उपरोक्त वाक्य में काल का भेद बताइए। सामान्य भविष्यत काल या फिर संभाव्य भविष्यत काल। इसका सही उत्तर है सामान्य भविष्यत काल।